Instant Anarsa Recipe बस 15 मिनट में बनकर तैयार हो जाते हैं। बिल्कुल ऑथेंटिक स्टाइल जैसे टेस्ट बनकर भी वैसे ही तैयार हो जाते हैं जैसे ऑथेंटिक स्टाइल बनाते हैं। पतले ऐसे पॉकेट टाइप Anarsa Recipe बस 15 मिनट में जल्दी से झट से इंस्टेंट डेढ़ कप चावल में एक केजी के प्रमाण में बनकर तैयार हो जाते हैं। अधिक का मास चालू है इस महीने में महाराष्ट्र में और पूरी दुनिया में जमाई षष्ठी का कार्यक्रम होता है। जमाई राजा को पूजन किया जाता है अपनी लड़की के साथ, तो ये अनारसे गिफ्ट के रूप में भेंट दिए जाते हैं, थाली में सजाए जाते हैं। ये तो ऐसी रेसिपी जो बहुत ही महंगी मिलती है मार्केट में, आप घर पर बस डेढ़ कप चावल से बनाकर तैयार कीजिए। स्वादिष्ट ऐसे बिल्कुल ऑथेंटिक स्टाइल 15 मिनट में ही बनकर तैयार हो जाते हैं। इंस्टेंट ऐसे Multi Kitchen Pune स्पेशल ये रेसिपी है। ये वीडियो पूरा देखिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए। और चलिए शुरुआत करते हैं रेसिपी के लिए कि ये इंस्टेंट अनारसे कैसे बनाने हैं। डेढ़ कप चावल के आटे से एक केजी अनारसा घर पर ही बनकर तैयार हो जाता है। इसके लिए लिया है हमने डेढ़ कप Chawal Ka Aatta और एक कप प्योर वाला गुड़ जैगरी एक कप लेना है। और ये बिल्कुल परफेक्ट प्रमाण है डेढ़ कप चावल के आटे के लिए एक कप ही गुड़ लेना है। और फिर पानी लेंगे। डेढ़ कप Chawal Ka Aatta है तो डेढ़ कप ही हमने पानी लेना है। जितना Chawal Ka Aatta होगा उतना ही पानी लेना है। और जैसे ही पानी गर्म हो जाएगा इसमें हम डाल देंगे गुड़। गुड़ प्योर वाला लेना है और गुड़ प्योर वाला लेने का एक ही फ़ायदा है, ये जल्दी से मेल्ट भी हो जाता है और इसमें इम्प्योरिटी नहीं होती, इसे छानना भी नहीं पड़ता है, इसलिए प्योर वाला जैगरी यूज़ करना मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। जब ये पूरी तरह मेल्ट हो जाए इसमें डाल देंगे एक टीस्पून इलायची पाउडर और फिर इसे मिक्स करने के बाद धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा करके Chawal Ka Aatta मिक्स करते जाएंगे। तब हमने फ्लेम को सिम पर रखना है जब हम Chawal Ka Aatta मिक्स कर रहे होते हैं और सिम फ्लेम पर अच्छी तरह से पूरे चावल के आटे को गुड़ के मिश्रण में मिला लेंगे। और इसी दौरान हम इसमें डाल देंगे एक टेबलस्पून घी। घी डालना है ताकि हमारा मिश्रण बिल्कुल ऑथेंटिक स्टाइल बने अनारसे का ये मिश्रण आटा और बिल्कुल वह उसी तरह बनकर तैयार हो जाता है। मिश्रण को सिम फ्लेम पर अच्छी तरह मिक्स करते जाना है, गुठलियाँ बिल्कुल रहने नहीं चाहिए। और ये घी डालने की वजह से गुठलियाँ बिल्कुल नहीं रहती है। तैयार हो गया हमारा ऑथेंटिक स्टाइल, बिल्कुल महीन ऐसा ये अनारसे का आटा आप देख सकते हैं, क्रैक भी नहीं आ रहे और गोली भी हमारी बिल्कुल महीन ऐसी बन रही है जैसे ऑथेंटिक आटे की बनकर तैयार हो जाती है। अभी इसे निकाल लेंगे हम थाली में और इसे ठंडा होने देंगे। गुनगुना ऐसा इसे रखना है हमने, गरम रहते ये हाथ को जल जाता है, इसलिए हम इसे ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद इसे गूंथ लेंगे, अच्छी तरह एक जैसा कर लेंगे। इसे ज़्यादा जोर लगाने की भी ज़रूरत नहीं होती है, इतना ये महीन बन जाता है। अभी तैयार है हमारा ये अनारसे का आटा। अनारसे तैयार करने के लिए इसकी छोटी-छोटी गोलियां हम तैयार करेंगे और अनारसे तैयार करके लेंगे। ये महीन ऐसी गोली हमारी तैयार हुई है अनारसे की। और लिए हमने पॉपी सीड्स, जो अनारसे होते हैं वो पॉपी सीड्स के बिना अधूरे होते हैं। महाराष्ट्र में अनारसे पॉपी सीड्स से ही बनाए जाते हैं और उससे ही टेस्ट आती है पॉपी सीड्स से अनारसे में। और फिर ये गोली इस तरह से डिश में रखकर दोनों उंगलियों के साथ आप इस तरह अनारसे तैयार कीजिए। यह है पहली ट्रिक अनारसा बनाने की। और फिर ये तैयार हो जाता है हमारा अनारसा फ्राई होने के लिए। और दूसरी ट्रिक, ट्रिक गोली बनकर इसे बस दो उंगलियों के बीच में राउंड राउंड करते जाना है। इस तरह ज़्यादा पतला नहीं, ज़्यादा मोटा भी नहीं अनारसे को रखना है। अगर मोटा रखेंगे तो खाने में स्वाद नहीं आता है, पतला भी नहीं रखना है ताकि फ्राई होने के लिए हमें आसानी हो। मीडियम साइज में तैयार करके दोनों उंगलियों में बस पॉपी सीड्स में इसे प्रेस करना है ताकि पूरी तरह पॉपी सीड्स लग जाए। ये पॉपी सीड्स लग गई है, तैयार है हमारे सभी अनारसे फ्राई होने के लिए पॉपी सीड्स लगाए हुए। अभी हम तेल गरम कर लेंगे। तेल को गरम करना है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट। तेल गरम हो जाने के बाद जब हम अनारसे डाल रहे होते हैं, फ्लेम को करना है बिल्कुल मीडियम और एक एक करके हम अनारसा फ्राई कर लेंगे इसमें। और अनारसे जैसे ही इसमें डालेंगे, इसको ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, मतलब ज़्यादा हिलाना नहीं है, बस इसे फ्राई होते देना है और थोड़ा सा हल्का सा इसके ऊपर तेल छिड़कना है। और फिर ये दूसरा वाला भी हम डाल देंगे अनारसा और इसी तरह तेल छिड़कते जाना है। और आप देख सकते हैं ये अपने आप फ्राई हो जाता है, बस ऊपर से थोड़ा सा तेल डालते हुए, और ये झट से फूल भी जाते हैं अनारस से। और बिल्कुल जैसे ऑथेंटिक स्टाइल बनते हैं, इसमें जाली आती है, फूलता है, ये फूल कर भी तैयार होगा।
और ये देखिए, ये फूल गया और जाली भी आ रही है। बिल्कुल ऑथेंटिक स्टाइल जैसे पंद्रह मिनट में ये अनारसे की रेसिपी तैयार है। मार्केट में बहुत ही महंगे मिलते हैं। घर पर आप बस पंद्रह मिनट में इंस्टेंट ऐसे अनारसे बिल्कुल वैसी ही टेस्ट आती है, बनकर तैयार है। सभी अनारसे हमारे बस डेढ़ कप चावल से एक केजी के करीब करीब ये पूरे बन जाते हैं। बिल्कुल कलर बढ़िया आया है। मार्केट में खरीदने की ज़रूरत नहीं है। अधिक मास में जमाई षष्ठी होती है, उसमें ये बनाए जाते हैं। तो ज़रूर ज़रूर आप ये रेसिपी ट्राई कीजिए। Multi Kitchen Pune चैनल को Subscribe कीजिए। आप ये अनारसे का कलर देख सकते हैं दोनों साइड से, आगे की साइड्स और पीछे की साइड्स बहुत ही बढ़िया कलर जैसे आता है, उसी तरह ये कलर आया है। और प्योर जैगरी की वजह से ये खाने के लिए बहुत ही टेस्टी लगते हैं। पॉकेट भी देखिए किस तरह अंदर से आया है, न ज़्यादा मोटा बना है न ज़्यादा पतला बना है, जैसी साइज में चाहिए बिल्कुल वैसे ये बन जाते हैं। खाने के लिए बहुत ही बढ़िया।